Hello everyone, welcome और welcome back to NPrep. So आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के रिगार्डिंग जो बच्चों की बहुत बार क्वेरी आती है कि मैम एग्जाम में क्या करें, क्या नहीं करें, किन चीज़ों को अवॉइड करें। So here are a few tips to crack your any competitive exam. All right, so यहाँ पर हम आपसे कुछ टिप्स, डूज एंड डोंट्स के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो बात करते हैं नेगेटिव मार्किंग, जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है या जो सबसे बड़ा फियर होता है सारे एस्पायरेंट्स का। ठीक है, नेगेटिव मार्किंग की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो देखो क्वेश्चन में अगर आपको लग रहा है कि चारों ऑप्शन आपके पढ़े हुए में से नहीं है या ये क्वेश्चन आपने पहले कभी देखा ही नहीं है, तो क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस हैं, प्लीज़ लीव दैट क्वेश्चन। क्योंकि अगर आप चारों ऑप्शंस में कंफ्यूज हो तो आपके आंसर के करेक्ट होने के चांसेस ओनली 25% हैं। ठीक है, सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, अगर आप सिर्फ दो ऑप्शंस में कंफ्यूज हो तब go for that question, attempt करो। जो आपको उन दो ऑप्शंस में से मोस्ट लाइकली लग रहा है आप उस आंसर को सही कर सकते हो। ठीक है, क्योंकि वहाँ पर आपके आंसर के करेक्ट होने के चांसेस 50% बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो 50-50 चांसेस हैं कि करेक्ट भी हो सकता है और रॉन्ग भी हो सकता है। तो वहाँ पर एक आप क्या कह सकते हैं, तुक्का नहीं बोलेंगे इसको, this is a calculated risk. मतलब आप क्या कर रहे हो, कैलकुलेट कर रहे हो कि अच्छा 50% चांसेस हैं सही होने के, तो मैं इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लेता हूँ। ठीक है, थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग, कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें। ठीक है, सो यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेते हैं। अगर 100 मार्क्स का पेपर है, so make sure that you are attempting at least 80 to 85 questions. उसका रीज़न है, देखो नेगेटिव मार्किंग क्योंकि एग्जिस्ट करती है तो ऐसा भी नहीं करना है कि बिल्कुल सब कुछ छोड़ कर ही आ जाओ, और ऐसा भी नहीं करना है कि 100 के 100 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आ जाओ। ठीक है, कंसिडर इट, कंसिडर करो उसको कि ये एग्जिस्ट करती है। ठीक है, अब यहाँ पर जैसा मैंने ऑलरेडी कहा कि क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है तो आपको कम से कम 80 टू 85 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आने ही हैं। ठीक है, उसमें ये होता है कि आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। रीज़न ये है कि जब आप 80 टू 85 क्वेश्चंस करके आ रहे हो अटेम्प्ट, तो उसमें से definitely there are going to be a few wrong questions as well. तो वहाँ पर जो आपका स्कोर होता है वो अपने आप ही 85 अगर आपने करे हैं तो वहाँ पर वो स्कोर आपका 75 से 80 के बीच में रहने वाला है। ठीक है, अगर आपने एक्यूरेसी से करा है, जो नेगेटिव मार्किंग टिप मैंने आपको दी है उससे आपने किया है, ठीक है, तो यहाँ पर स्कोर कहीं ना कहीं 75 से 80 के बीच में आ जाएगा, जो आपका सिलेक्शन पॉसिबल करवा देगा। ठीक है, सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ये है कि जब भी आप पेपर को अटेम्प्ट करें, किसी भी क्वेश्चन को पढ़ें, तो वहाँ पर हमेशा कीवर्ड्स को आइडेंटिफाई करें। ठीक है, जैसे एक्सेप्ट, नॉट, कई बार डबल नेगेटिव क्वेश्चंस भी आते हैं जहाँ पर नॉट और एक्सेप्ट दोनों दिया हुआ होता है। ठीक है, फिर प्रायोरिटाइज है ना, priority nursing action, immediate nursing action, ऐसे वर्ड्स को आइडेंटिफाई करो। मतलब पहले इन्फॉर्मेशन देखो आपको क्या दी है, उसमें से आपके काम का कितना है, एंड फाइनली क्वेश्चन आपसे पूछना क्या चाह रहा है। So this should be your sequence, ठीक है। एंड एट द एंड एक प्रो टिप सबके लिए for all the competitive exams कि जब भी आप एग्जाम अटेम्प्ट कर रहे हो, never leave any question for mark for review. एक ऑप्शन आता है ना मार्क फॉर रिव्यू, जहाँ पर हम देखते हैं कि भाई इस क्वेश्चन को हम बाद में अटेम्प्ट करेंगे तो हम उसे मार्क फॉर रिव्यू कर देते हैं। तो हमेशा याद रखना कि मार्क फॉर रिव्यू के लिए कभी भी क्वेश्चन को मत छोड़ना, बिकॉज लास्ट मोमेंट पे टाइम का शॉर्टेज होता है और फिर हम उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं कर पाते। और जो भी क्वेश्चन आप मार्क फॉर रिव्यू के लिए छोड़ते हो उसको अनअटेम्प्टेड काउंट करता है आपका examiner. So do not leave any question mark for review. इसके अलावा एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिप, जैसा कि मैं सेशन के एंड में हमेशा कहती हूँ टाइम फॉर शो डाउन, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि पेपर को कम से कम तीन बार गो थ्रू होना है, ठीक है। Whenever you are attempting your paper, make sure कि आपने सारे क्वेश्चंस को एटलीस्ट तीन बार पढ़ा है। फर्स्ट अटेम्प्ट में उन क्वेश्चंस को सॉल्व करो जो आपको पहली ही बार में लग रहा है कि मुझे ये आता है, ठीक है, you are very sure about it, go for it. Second round में उनको क्वेश्चन को सॉल्व करो जिनमें आपको थोड़ा बहुत डाउट है, थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत डाउट है कि ये करेक्ट भी हो सकता है, मैंने पढ़ा है, ठीक है, उन क्वेश्चंस को टाइम दो। थर्ड राउंड में उन क्वेश्चंस को देखो जो आपने कभी नहीं पढ़े और अगर फिर भी वो आपको लगते हैं कि नहीं समझ में आ रहे हैं तो बिल्कुल उनको छोड़ दो। So this is what you can do to avoid silly mistakes in your uh, exams and also to control your negative marking. Thank you so much.